सो वेलकम गाईस वेलकम तो माई यूटीब चैनल और आज का जो टॉपिक है वो क्लास 10th 11th और 12th सभी के लिए कॉमन है और यह टॉपिक बताने जा रहा है कि बेंजीन का इस्ट्रक्चर क्या होता है बेंजीन इस्ट्रक्चर का एनलेसिस हम करेंगे बेंजीन इस्ट्रक्चर एक हेक्जागोनल स्ट्रक्चर होता है हेक्जागोनल का मतलब होता है हिंदी में शट कोड़ी है या छे कोड़ी है या छे कोड़ी वाला यानि कि यहां पर six angles बनते हैं बेंजीन के स्ट्रक्चर में और हमको मालूम है कि जो बेंजीन का जो molecular formula है जो बेंजीन का molecular formula मतलब अब ये 6 carbon और 6 hydrogen की परमाडू किस तरह से अरेंज होते हैं यही हमें बेंजीन के structure में देखना है यहां पर आप देख रहे हैं कि इस picture में carbon परमाडू जो की बड़ा है hydrogen के पेक्षा इसको हमने एक बड़े पीले point या light orange कलर से दिखाया गया है जो hydrogen atom है इसको हमने blue और small point से दिखाया गया है अब इन structure के अगर बात करें तो यहां पर देखिए एक hexagonal structure बन रहा है इस तरह से जो hexagonal structure जिस hexagonal structure नहीं शटकोन यह संदशना की बात कर रहा हूं है वह यहां पर इस पश्ट है कि जो 6 carbon atom है यह आपस में single bond दोरह चुड़कर एक hexagonal structure बनाते हैं लेगिन इनके भीतर alternate double bond या सही बंद भी पाए जाते है alternate double bond उन बंदों को कहते हैं जिन condition में एक के बाद एक double bond इसके बाद एक single bond एक double bond एक single bond आता है so guys यहां पर देख लिए clear है कि यहां पर देखी अगर यहां पर double bond है तो फिर यहां पर double bond नहीं है यहां पर double bond है तो फिर यहां पर double bond नहीं है यहां पर double bond है तो यहां पर double bond नहीं है और double bond, single bond, triple bond यह सभी कोवेलन बॉंड यह कोवेवेलन बॉंड होते हैं और बेंजेन की केसे में अल्टरनीन डबल बॉंड पाया जाता है इन अल्टरनीन डबल बॉंड से sin carbon पर स्फिरंट्र नहीं होता है है सभी carbon एक प्लेन मेंलाल सुधर्द नहीं होत uphold यानि कि इनके पास 3SP2 hybridized orbital होते हैं जो कि bonding की प्रक्रिया में पार्ट लेते हैं इसके बाद 6 के 6 carbon परमाडू एक ही plane में इस्तित होते हैं यानि कि यह एक समतली संद्रचना को बनाते हैं और यह एक शटकोड़ी संद्रचना होती है इसके बाद हर carbon परमाडू के साथ एक hydrogen परमाडू single bond से जुड़ा रहता है यहाँ बाद आप देख रहे हैं कि यह blue point है small सा यह इस carbon atom से single bond के दोरा जुड़ा हुआ है अब हर carbon से एक hydrogen परमाडू single bond दोरा जुड़ा रहता है और इस तरह से एक hexagonal structure का निर्माड होता है जो कि benzene का structure है यह संद्रचना benzene की जो कि co-planar यानि समतलिय है hexagonal यानि कि shut code है और इसमें alternate double bond यानि सहीं बिद्विया बंद पाया जाते है यानि कि alternate double bond पाया जाता है यह structure के को लेने दिया था और यहां पर यह जो दो structure के बीच में एक double headed arrow दिखाया गया यह resonance को व्यक्त करता है resonance का मतलब होता है कि जो benzene का structure है वो इन दोने structure का कोई intermediate structure होगा benzene की सारी properties की explanation ना तो इन दोने में से किसी भी structure दोरा नहीं की जा सकती बलकि ज्यादातर गुड़ों की व्यक्तिया किसी एक structure से की जा सकती है यह था benzene के detailed structure अब conjugated double bond अब जो अगर हम बात करें कि जो benzene का structure हम इस तरह से बनाते हैं benzene का structure जो हम इस तरह से बनाते हैं और बीच में हम एक ring बना देते हैं तो यह क्या है जबकि benzene की समचना में alternate double bond पाए जाते हैं alternate double bond इस तरह से benzene की समचना में पाए जाएंगे लेकिन हम यहाँ पे एक ring दिखा देते हैं इसका मतलब यह होता है कि इन alternate double bond की position स्थिर नहीं है यह pi bonds होते हैं क्योंकि एक double bond में एक sigma एक pi होता है तो बाहर वाला sigma bond होता है अंदर वाला pi bond होता है यह pi bond पूरे aromatic ring यानि कि benzene ring में delocalized रहते हैं delocalization का मतलब होता है वी स्थानी करण यह pi bond की कोई स्थिर दशा नहीं है यह पूरे ring में delocalized रहते हैं और pi electron clouds सभी जगा पर वित्रित होता हैं तो अब इस condition में यहां पर double bond है और दूसरी condition में double bond की position बदल सकती है यह हमेने benzene structure बनाया अब इसमें पहले एक इधर bond हो सकता है एक इधर bond हो सकता है एक इधर bond हो सकता है तो इस condition में benzene की सरनजना को हम इस तरह से दिखाते हैं यही reason है कि benzene के एक hexagonal shape बनाते हैं उसमें एक ring बना देते हैं एक ring को डाल देते हैं इसी तरह से कभी कभी किजिन की ने कंडिशन में रिंग के बजाए एक डॉटेट रिंग बनाया जाती है उस कंडिशन में भी वो बेंजीन का ही स्ट्रॉक्चर होता है और वो भी यही शो करता है कि पाई बॉरे रिंग में डिलोकलाइस्ट रहते है इतना था आज की वीडियो में बेंजीन डे स्ट्रॉक्चर एक बड़ती से रिपीट करते हैं कोप लेना यानि समतली होता है हेक्जागोनल होता है सभी कार्बन एस्पीटो हैबिडाइजड होते हैं सभी डबल बॉंड यानि कि अल्टरनेट डबल बॉंड पाय जाते हैं हर क इसका मॉलीगलर फॉर्मुला सीशिक्स होता है सो गाइस बहुत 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 है सकता आपको यह डॉपिक बेंजीन का जो इस्ट्रॉक्चर है यह स्ट्रॉक्चर केकुले ने दिया था और रेजोनेंस भी इसमें बताया था तो गैस थैंक्स फॉर वाचिंग अगर आपक यह फ्रेंट के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और थैंक्स और गुड़ लॉग फॉर एक्जामिनेशन बबाए